एक बड़ी खबर देशी ब्रांड से आ रही है जिसने चीन की हालत खराब कर दी है। बता दें कि home grown direct to consumer यानी कि D2C wearable brand Wings Lifestyle financial year 2024 में ट्रू वायरलेस स्टीरियो यानी कि TWS earbuds और स्मार्ट वॉचेस के लोकल मैन्युफैक्चरिंग को फाइनेंशियल ईयर 2024 की पहली छमाही में मौजूदा 30% से 70% बढ़ाने की योजना बना रहा है। और इसका साफ मकसद चीन पर निर्भरता को कम करने और सप्लायर्स और कंज्यूमर के साथ बेहतर तरीके से जुड़ने के लिए स्थानीय स्तर पर ब्रांड आगे बढ़ रही है। बता दें कि ब्रांड पहले पूरी तरह से चीन पर ही आश्रित था, लेकिन भारत से उठती make in inda और आत्मनिर्भरता की गूंज ने कंपनी को बड़े फैसले लेने पर मजबूर कर दिया है, जिसका परिणाम यह है कि जहां दिसंबर 2022 तक भारत में मैन्युफैक्चरिंग का करीब 30% और चीन में 70% हिस्सा हुआ करता था, लेकिन फाइनेंशियल ईयर 2024 में यह भारत में कम से कम 60 से 70% तक बदलने जा रहा है। और ये बदलाव केवल एक साल के अंदर ही देखने को मिला है। और आश्चर्य नहीं होगा कि 2025 आते आते कंपनी पूरी तरह से स्वदेशी पार्ट्स और कंपोनेंट का इस्तेमाल कर रही होगी। बता दें कि ज़्यादातर उत्पादों को भारत में शिफ्ट करने के पीछे का मकसद भारत में मैन्युफैक्चरिंग से ब्रांड को इंडियन सप्लायर्स के साथ मजबूती स्थापित करने में बड़ी मदद मिलेगी। साथ ही साथ कंज्यूमर्स को वैल्यू बेनिफिट भी दिया जा सकेगा और डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क ऑफलाइन सेल के साथ मिलकर 2024 आते आते कंपनी एक मजबूत स्थिति में होगी। बता दें कि विंग्स अन्य डोमेस्टिक वेयरेबल ब्रांड जैसे पीट्रॉन, प्ले और मीवी में शामिल हो जाएगी, जो अपनी घरेलू मैन्युफैक्चरिंग कैपेबिलिटीज़ को बढ़ा रही हैं। और वहीं इंटरनेशनल डेटा कॉरपोरेशन यानी कि IDC के अनुसार भारत के वेयरेबल इंडस्ट्री में 2022 में 100 मिलियन यूनिट शिपमेंट का आंकड़ा छुआ है, जो साल दर साल 46% की दर से आगे बढ़ रहा है। इससे आप समझ सकते हैं भारत में मैन्युफैक्चरिंग होने से लोकल प्लेयर्स के साथ ही साथ भारत में स्वदेशीकरण की मात्रा में भी इजाफा देखने को मिल रहा है। वहीं फाइनेंशियल ईयर 2024 में कंपनी लाइफस्टाइल ऑडियो, वेयरेबल्स और गेमिंग एसेसरीज सेगमेंट में कुल मिलाकर 3 मिलियन यूनिट का निर्माण करेगी। वहीं चीन से भारत में मैन्युफैक्चरिंग बेस में बदलाव से नौकरियों के सर्जित होने और चीनी आयात पर निर्भरता कम होने से भारतीय अर्थव्यवस्था पर सकारात्मक प्रभाव पड़ सकता है। और यह कदम भारत को आत्मनिर्भर बनाने और चीन के साथ देश के व्यापार घाटे को कम करने में एक बड़ी भूमिका निभाता हुआ दिखाई देगा।